हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सब लोगों का Hello Teachers पर। स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। तो बताइए सब लोग पहुँच चुके हैं? भाई लग रहा है अभी आ ही रहे हैं भाई, थोड़ा हम लेट हुए और आप तो और लेट हो गए। चलो तो क्लास स्टार्ट करते हैं, फटाफट से आप लोग आ जाइए सभी। आ, मैं आपके कमेंट के लिए अपना फ़ोन यूज़ कर लेता हूँ, बस एक मिनट। चलिए जी, बहुत बढ़िया। तो एक बार बता दीजिए वॉइस वीडियो सब क्लियर आ रही है? क्लियर आ रही है? देखिए चिड़ियों की चहचहाट भी सुनाई दे रही है भाई यहाँ पर। देखिए चिड़ियों की चहचहाट। तो करते हैं आज की क्लास स्टार्ट। और आप हैं इस समय पर Hello Teachers महेंद्र सर के साथ अनअकैडमी पर। अनअकैडमी इंडिया के लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म के तौर पर आप देखते हैं। इसके साथ ही साथ क्या देख लेते हैं आप यहाँ पर, तो आप मेरे बारे में जानते हैं और अनअकैडमी एप्लीकेशन पर भैया आप मुझे फॉलो करते हुए चल सकते हैं, जिससे कि जो भी क्लास है वो तुरंत ही आपको मिल जाएगी। ठीक, नोटिफिकेशंस आप तक पहुँच जाएगा, क्लास मिस नहीं होगी। इसके अलावा अनअकैडमी एप्लीकेशन पर आपको क्या मिलता है अनअकैडमी ऐप पर, तो अनअकैडमी ऐप पर आपको मिलती हैं डेली लाइव क्लासेस, आप टेस्ट और क्विजेस करते हो, स्ट्रक्चर्ड कोर्स आपको मिलता है और मिलता है एक अनलिमिटेड एक्सेस। अनलिमिटेड एक्सेस जिसमें आप सभी प्लस क्लासेस एक सब्सक्रिप्शन के बाद ले सकते हो और फ्री क्लासेस यूट्यूब पर तो चलती ही हैं। कोर्स जो स्टार्ट हो रहे हैं उनके बाद आप अनअकैडमी एप्लीकेशन डाउनलोड करिए, आपको खुद ही वहाँ से पता चल जाएगा क्या कोर्स है, क्या चीज़ें मिल रही हैं। सिलेबस, कॉम्प्रिहेंसिव सिलेबस आपको मिल रहा है, प्रिपरेशन को ट्रैक कर सकते हो आप फ्री मॉक टेस्ट के द्वारा। और अनअकैडमी ऐप का फायदा क्या होने वाला है, तो ऐप का फायदा शेड्यूल्ड प्री डिसाइडेड है, लैंग्वेज बैरियर नहीं है, आप अलग-अलग भाषाओं में चीज़ों को जान सकते हो, समझ सकते हो, वीडियो को लाइव देख सकते हो, डाउनलोड कर सकते हो, ठीक। और जिन भी मेरे दोस्तों को प्लस सब्सक्रिप्शन पर आना है वो कोड यूज कर सकते हैं एम एस एम, अब पाँच परसेंट डिस्काउंट रह गया है। ठीक है, पहले तक दस चल रहा था, बताया जा रहा था कि भाई परचेस कर लीजिए तो पाँच परसेंट डिस्काउंट। और एक महीने से लेकर के दो साल तक का सब्सक्रिप्शन हमें मिलता है यहाँ। तो आप कम से कम भाई छह महीने से ज़्यादा का ही लेना है, एक साल का सब्सक्रिप्शन ले सकते हो अगर CTET आप पास करके आप फाइनल प्रिपरेशन केवल चल रहे हो। और दो साल का सब्सक्रिप्शन ये आपके लिए तब बेनिफिशियल है जब आप फर्स्ट स्टेज से स्टार्ट कर रहे हैं। ठीक, क्या मिलेगा इसमें, तो इसमें सभी जितने भी Teaching Exams है, जितने भी Teaching Exams आपको मिल रहे हैं वो सब मिलेंगे, चाहे वो कोई भी TET एग्जाम हो, C TET, UP TET, MP TET, ठीक है। इसके साथ ही साथ अगर आप इसके बाद केवीएस देना चाह रहे हैं, सुपर TET का बैच देना चाह रहे हैं, reet का फॉर्म भरते हैं, तो ये सभी मतलब जितने Teaching Exams है सब यहाँ एक, एक सब्सक्रिप्शन में एक बार पैसे दे करके आपको सभी एग्जाम्स को अपने अकॉर्डिंग प्रिपेयर करने का मौका मिल जाएगा। अनअकैडमी का एडवांटेज क्या है, फायदा क्या है आखिरकार जब आप एप्लीकेशन पर आओगे, जब आप प्लस कोर्स की ओर आओगे तो एजुकेटर से इंटरेक्ट करोगे, डाउट क्लियरिंग का मौका, live पोल में पार्टिसिपेट करोगे, आप टेस्ट और क्विजेस करते हो, रिपोर्ट एनालाइज करते हो और पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। ये नया बैच जो स्टार्ट होने वाला है रेट पेपर सेकंड का, वो कब मिला, 5 तारीख से स्टार्ट हो जाएगा ये बैच, ठीक है। तो इसमें एनरोल्ड हो सकते हैं और अगर सब्सक्रिप्शन चाहिए तो कोड आपको पता ही है। और आज की क्लास हम कर लेते हैं MCQ 14 और आज देखते हैं आप ओजोन लेयर के बारे में कितना जानते हैं। आज का सेशन ओजोन स्पेशल हो जाएगा, ठीक। तो भाई बता दो एक बार जल्दी से सभी लोग यहाँ पर आप हैं और तैयार हैं सब, फटाफट। Prachi Dubey good evening, Vaishali, Anupama, Renulal, okay चलो तो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। बस एक मिनट, ये रहा आज का पहला प्रश्न। वायुमंडल में ओजोन परत में ओजोन की एक औसत एकाग्रता कितनी होती है, बताइए। क्या बोल रहा है? बोल रहा है what is the average concentration of ozone in ozone layer of atmosphere. Ozone concentration of ozone, ozone की जो एकाग्रता है कितनी होती है? 100% उस ओजोन लेयर में मिलती है हमें, 10 से 50% मिलती है, 10 ppm मिलती है, ठीक है, या फिर ग्रेटर देन 90% मिलती है। क्या लगता है यहाँ पर? प्राची दुबे, ओके तैयार हैं भाई, बाकी लोग भी फटाफट आते हुए चलना है और आंसर बताना है। क्या लगता है क्या आंसर हो जाएगा?
ओके, तो आंसर पहले का सी, अमरजीत। बाकी सोच में पड़ गए हो, कह रहा हूँ आज के क्वेश्चन थोड़े टफ मिलेंगे, तो डरना नहीं है हमें बिल्कुल भी। क्या नहीं करना है? डरना नहीं है। देखते हैं डर के आगे कौन जीतता है। चलो आंसर बिल्कुल ठीक है, सी पॉइंट सही है, लेस देन टेन पीपीएम, ठीक है, टेन पीपीएम पर्टिकुलर पर मैटर, ठीक, ये यहाँ पर हम देख लेते हैं। तो ये याद रखते हुए चलना, कुछ नए क्वेश्चन आज आपको मिलेंगे ओजोन से रिलेटेड। तो जो कभी लगातार हंगामा मचा रहे थे ना नए क्वेश्चन नए क्वेश्चन, उनके लिए है। आज देखो जो क्वेश्चन मैं लेकर के आया हूँ बहुत ज्यादा नहीं है, पच्चीस क्वेश्चन मुश्किल से हैं। उम्मीद करता हूँ पच्चीस में से पंद्रह सही कर पाओगे आप, ये उम्मीद करता हूँ। लेकिन देखते हैं क्या पंद्रह भी कोई सही कर पाता है। चलो अगले प्रश्न की ओर देखते हैं। ये रहा next question, who discovered ozone layer? Ozone परत की खोज किसने की थी? ओजोन परत की खोज करने वाला व्यक्ति कौन था बताइए? Henry Boissin, Charles Fabry, G M B Dobson, Carl Sagan और चार्ल्स फैब्री, कार्ल सागन और जी एम बी डॉब्सन। क्या होगा आंसर? पिंकी चौहान आ चुके हैं, अमरजीत ये क्या बात है। अमिता जी सेकंड का बी बता रहे हैं, डॉब्सन बता रहे हैं। ओके जी, देखो सोचो जरा और देखते हैं आगे क्या है। चलो आंसर देख लेते हैं, तो वो है A, Henry Boissin and Charles Feret, ठीक है, ये हमें मिल जाता है। वो अलग बात है कि डॉब्सन ओजोन परत को मापने की इकाई है, तो अक्सर तुक्का तो यही लगना था, डॉब्सन है तो डॉब्सन ही होना चाहिए था। आंसर क्या है? ए सही जवाब है। कब खोजा था इन्होंने ओजोन परत को, कब खोजा था? तो ये लो एडि कहाँ गया, एडिशनल पॉइंट नहीं मिला, तो चलो मैं लिख देता हूं आपके लिए। ओजोन परत की खोज कब की गई थी? ध्यान रखना उन्नीस सौ तेरह में इन्होंने ओजोन परत को डिस्कवर करने का काम किया था। हेनरी बॉयसन और चार्ल्स फैब्रिट ने उन्नीस सौ तेरह में ओजोन परत को खोजने का काम किया था। दूसरा प्रश्न आपको पता चल गया है, ठीक है, देखते हैं अगले प्रश्न में क्या मिलने वाला है। ये रहा अगला प्रश्न।
Which of the following, अच्छा एक चीज और, आज के क्वेश्चन इंग्लिश में ही अगर पढ़ो तो ज्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि गूगल ने चालू हिंदी जुगाड़ू हिंदी यहाँ पर प्रयोग की गई है। ठीक है, गूगल ने जब ट्रांसलेट करने को बोला तो भाई साहब ने जुगाड़ू हिंदी का इस्तेमाल कर लिया है, तो कहीं अगर हिंदी में कोई समस्या, कोई परेशानी है तो एक बार इंग्लिश में जरूर देख लेना। Which of the following device can be used to measure ozone in atmosphere for the ground? ठीक है, क्या बोल रहा है? फ्रॉम द ग्राउंड, कि जमीन से ओजोन परत को मापने के लिए कौन सा यंत्र का प्रयोग करते हैं? स्पेक्ट्रोमीटर, फोटोमीटर, स्पेक्ट्रो ओजोनोमीटर या स्पेक्ट्रोफोटोमीटर। तीसरे का सी अमरजीत ने बताया है, बाकी सोच रहे हैं, बोल रहे हैं कि सर क्या क्वेश्चन पूछ रहे हो, पहले तो कभी बताया नहीं, आज नए क्वेश्चन ला रहे हो। चलो देखते हैं नए क्वेश्चन, नए क्वेश्चन की कह सकते हैं कि लगातार नए क्वेश्चन की मांग करते करते जब नए क्वेश्चन आए हैं तो क्या सही हो रहा है। अमरजीत तीसरे का सी है, वैष्णवी ने भी तीसरे का सी ही बताया है, बाकी अभी भी सोच पर पड़े हुए हैं, गहरी सोच, गहन सोच में डूब गए हैं आज तो। देखते हैं प्राची क्या होगा आंसर। पिंकी चौहान, अमिता ने तीसरे का सी बता दिया है। हिमांशी जी गुड इवनिंग, क्या होगा इसका answer? Renu Kumari, hello Renu, answer भी बताना है। सोचो भाई सोचो, ठीक है, यहाँ पर तो सोचो और सोचो ही चल रहा है। ओजोन मीटर से तुक्का लगाया, बिल्कुल लग सकता है ओजोन मीटर से तुक्का। चलो आंसर को देखते हैं। आंसर है स्पेक्ट्रोफोटोमीटर। आंसर क्या है? स्पेक्ट्रोफोटोमीटर। तो तुक्का हो गया गलत, तुक्का क्या हो गया? गलत हो गया है जी। रेणु कुमारी जी डी बता दिया है। चलो तुक्का हो गया गलत। स्पेक्ट्रो स्पेक्ट्रोफोटोमीटर ये वो यंत्र है, ठीक है, मापने के लिए किस उपकरण का प्रयोग करते हैं, तो ये उपकरण है। और इकाई ये तो आपको पता ही है, इकाई मिलती है डॉबसन। डॉबसन इकाई में स्पेक्ट्रोफोटोमीटर के द्वारा जमीन से हम नाप सकते हैं कि हमारे वायुमंडल के ऊपर कितनी ओजोन परत है। ठीक है, अगला पॉइंट।
ओजोन परत सूर्य के विकिरण की तरंगदैर्ध्य की किस सीमा को अवशोषित करता है? देखो, the ozone layer absorb what range of wavelength of the sun's radiation. सूरज के रेडिएशन का कितना प्रतिशत एब्जॉर्ब किया जाता है, अवशोषित किया जाता है यहाँ पर, बताइए क्या होगा इसका आंसर। सूर्य के रेडिएशन का कितना प्रतिशत अवशोषित किया जाता है, क्या आंसर होगा? चलो, ओजोन परत सूर्य के विकिरण की तरंगदैर्ध्य की किस सीमा को अवशोषित करता है, तो देखते हैं आंसर फोर का बी बता रहे हो। हम्म, और बोलो भाई बोलो, इंतजार कर रहा हूं मैं आपके जवाब का। इतने N M nanometre, N M क्या मिल जाता है हमें, कौन सा मीटर? नैनोमीटर। चलाओ ना नैनोमीटर को, ठीक। चलो पॉइंट और सही जवाब मिल जाता है बी पॉइंट दो सौ से तीन सौ पंद्रह नैनोमीटर तक की जो तरंगें अल्ट्रावायलेट रेज की होती हैं उनको ये अवशोषित कर लेता है, बाकियों को अवशोषित नहीं कर पाता है। ठीक, तो आंसर क्या मिलेगा? फोर्थ का आंसर बी मिल रहा है, फोर्थ का आंसर बी मिल रहा है। ठीक है, अमिता जी ने फोर्थ का बी बताया। ठीक है, तुक्का सही या तुक्का गलत ये आप अपने तक ही रखना कि क्या आपने तुक्का मारा था या आपको वाकई में पता था, ये ईमानदारी आप अपने से बरतना। यहाँ पर हम केवल सही या गलत की बात करते हैं। अगला पॉइंट देखेंगे, फोटोकेमिकल प्रतिक्रियाओं से ओजोन के गठन की खोज किसने की थी? Who discovered formation of ozone from the photochemical reaction? Who discovered the formation of ozone from photochemical reaction? बताइए क्या होगा इसका सही जवाब। चलो, पांचवी का सी हेनरी ब्यूसन ने किया था। ओके, चलो तो आंसर देख लेते हैं, वो है ए जी एम बी डॉब्सन। कौन था वो? डॉब्सन। तो डॉब्सन कहीं तो होगा, डॉब्सन कहीं तो होगा ना। तो यहाँ पर है डॉब्सन। डॉब्सन ने क्या किया था, लेबोरेटरी के अंदर फोटोन, सॉरी ओजोन बनाने का गठन किया था, ठीक है। ओजोन को, ओजोन का निर्माण किया था इसने, किसके अंदर? फैक्ट्री के अंदर, फैक्ट्री नहीं लेबोरेटरी के अंदर, ठीक। अब जब ओजोन परत का निर्माण किया तो फिर इसने ओजोन को मापने का तरीका बताया और इसी वजह से ओजोन की जो इकाई है, ओजोन जिसमें मापा जाता है, नापा जाता है, वो डॉब्सन यूनिट कही जाती है। उसे क्या कहा जाता है? डॉब्सन यूनिट कहा जाता है, ठीक। तो आंसर क्या मिलेगा इसका? ए पॉइंट, ठीक है, ये सही हो गया। क्या बात है भाई, यहाँ पर सच्चिदानंद प्रताप भाई खुश रहो, ठीक है, आंसर ये आ चुका है। अब अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। ये रहा अगला प्रश्न, किस ऊंचाई के बीच ओजोन परत सबसे अधिक सांद्रता में पाई जाती है? किस ऊंचाई के बीच ओजोन परत सबसे अधिक सांद्रता में पाई जाती है? 10 किलोमीटर से 20 किलोमीटर, 20 से 40 किलोमीटर, 40 से 50 किलोमीटर या 50 से 60 किलोमीटर। बताइए क्या होगा इसका सही जवाब? ओजोन की सांद्रता। Good evening Rachna ji, good evening. Silent boy, hello silent boy. चलो, ओजोन जो सबसे ज्यादा मिलती है, ओजोन जो सबसे ज्यादा, ठीक है, सर्वाधिक घनत्व जो ओजोन का मैक्सिमम डेंसिटी पाई जाती है, सर्वाधिक घनत्व पाया जाता है, वो कहाँ पर पाया जाता है? तो ध्यान रख लेना, वो पाया जाता है 20 से 40 डिग्री के बीच में। इसमें भी अगर बहुत ज्यादा यूनिकनेस पूछ ले आपसे तो 30 से 35 किलोमीटर की मोटाई ये ऐसी होती है जिसमें ओजोन परत बहुत ही ज्यादा मात्रा में होती है। इसके ऊपर धीरे-धीरे वो कम होती जाती है और इसके नीचे भी धीरे-धीरे धीरे-धीरे कम होती जाती है, ठीक है। तो ये चीज याद रखते हुए चलना। देविका जी गुड इवनिंग। देविका अमरजीत बोल रहे हैं 6 का बी है, 6 का सी है। ओके, क्लियर हो गया पॉइंट। सच्चिदानंद प्रताप 35 से 40, ठीक है, या फिर 20 से 40। अगला प्रश्न, अगला पॉइंट, ओजोन परत समताप मंडल में पाई जाती है, ये आपको पता ही है। ओजोन परत कहाँ पाई जाती है?
समताप मंडल में पाई जाती है ओजोन परत। अगला पॉइंट देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन से अल्ट्रावायलेट विकिरण सनबर्न और त्वचा के कैंसर का कारण बनता है? मतलब which of the following radiation is responsible for the sunburn causing sunburn and skin cancer? कौन सा अल्ट्रावायलेट रेडिएशन, रेडिएशन की चपेट में आ जाए ये कोई इंसान की क्या हो जाए, सनबर्न हो जाए या स्किन कैंसर हो जाए। बताइए क्या इसका सही जवाब होगा, सनबर्न और skin cancer. Ultraviolet UVC, UVB, UVA या ऑल ऑफ द मेंशन, ये सभी होंगे। तो यहाँ पर सब कह रहे हैं सी। देखते हैं, थोड़ा और आने दो जवाब, आने दो जवाब और थोड़ा सा देखते हैं क्या इसका सही जवाब मिलेगा, क्या इसका आंसर मिलेगा। चलो, तो सही जवाब इसका कौन सा मिल जाता है वो हमारे सामने मिलता है और वो है अल्ट्रावायलेट बी। ठीक है, यूवीबी के द्वारा मनुष्य में त्वचा का कैंसर हो सकता है, अल्ट्रावायलेट बी के द्वारा। ठीक है, जेपी राज, भाई जेपी जयप्रकाश राज बोल दें क्या? स्वागत आपका यहाँ पर है। और आंसर डी नहीं है, आंसर बी है, जो सरकारी ऑप्शन के पीछे पड़े हुए थे। थोड़ा वो आँखें खोल करके देखो, हमेशा सरकारी ऑप्शन सही नहीं होता, हमेशा सरकार सही हो ऐसा भी नहीं होता। ये लो और आसान कर दिया यार आपके लिए। सिंपल सा पॉइंट है, सही है या गलत है। सही होने के चांसेस पचास प्रतिशत और गलत होने के चांसेस पचास प्रतिशत। Nitrogen also help to prevent ultraviolet rays from reaching the earth. बता दो हाँ या ना। अब इससे आसान और क्या हो सकता है? आप क्या ये चाहते हो कि क्वेश्चन भी मैं ही बताऊँ और आंसर भी मैं ही? देखते हैं, किस्मत आजमाएँगे आज आप, तुक्का लगाएँगे आज आप। बताओ बताओ भाई क्या होने वाला है यहाँ पर आंसर।
हाँ बिल्कुल सीडीपी आएगी, लेकिन टीचिंग मेथड्स वाले के साथ सीडीपी आएगी। चलो आंसर हम देख लेते हैं। फॉल्स होगा, ए होगा, बी होगा, नहीं है, ए है, फॉल्स है। चलो आंसर देख लेते हैं। आंसर ये जो स्टेटमेंट दिया गया है बिल्कुल सही दिया गया है। नाइट्रोजन भी कुछ हद तक मदद करती है पृथ्वी पर अल्ट्रावायलेट रेडिएशन को पहुँचने में, ठीक है, पृथ्वी तक अल्ट्रावायलेट रेडिएशन को रोकने में कुछ हद तक ये भी मदद करती है भाई, ये चीज याद रखते हुए चल लेना, ठीक। चलो जिनका सही हुआ वो ये कह सकते हैं, लेकिन मुझे पक्का पता है यार तुक्का ही होगा जिसका भी होगा सही। वो क्या कर रहा था, तुक्का ही मार रहा था। उत्तरी गोलार्ध में ओजोन अपने अधिकतम स्तर पर, यानी कि मैक्सिमम लेवल, जहाँ पर वो सर्वाधिक पाई जाती है, जिस समय पर वो क्या पाई जाती है, सबसे ज्यादा पाई जाती है, मैक्सिमम पाई जाती है, वो कौन सा है उत्तरी गोलार्ध में? सर्दियों में विंटर, ऑटम, पतझड़, स्प्रिंग, बसंत का या गर्मियों का मौसम, क्या होगा यहाँ पर? हाँ तुक्का नहीं था, चलो सही है, तुक्का नहीं था तो। अगला क्वेश्चन बताओ फिर। अगला क्वेश्चन नाइन का आंसर डी। सुमन राजपूत बता रही हैं डी, जेपी राज बता रहे हैं ए, रेणु कुमारी ने बता दिया बी, सी भी बोल दो, कोई दिक्कत क्या है, सी भी बोल दो। उत्तरी गोलार्ध में ओजोन परत जो सबसे ज्यादा पाई जाएगी, जिस समय पर सबसे ज्यादा पाई जाएगी, वो समय कौन सा हो जाएगा? वो हो जाएगा सी, बसंत का मौसम। वो समय कौन सा हो जाएगा? बसंत का मौसम। भैया सी बोल दो, ऐसे ही थोड़ी बोल रहा था, बोल ही देते, बात मान ही लेते सर की, सही हो जाता क्वेश्चन। ठीक, चलो अगला पॉइंट आगे कंटिन्यू करेंगे। <laughs> सी वाला कोई नहीं था। आर्या ज्योति जी, ज्योति जी EVS की थ्योरी बिल्कुल होती है, ठीक है, EVS की थ्योरी, थ्योरी बिल्कुल होती है, करवाता हूं मैं, लेकिन अभी MCQ चल रहे हैं, जब कभी थ्योरी करवाता हूं उस समय पर मैं थ्योरी और MCQ लेकर के आता हूं, ठीक। चलो अगला पॉइंट हम देखेंगे।
नेक्स्ट पॉइंट, अगला प्रश्न, ओजोन छिद्र, ओजोन होल की खोज कब की गई थी? 1984, 1964, 1954, 1984। बताइए। चौहत्तर, चौसठ, चौवन, चौरासी। ओजोन छिद्र की खोज कब की गई थी? सरोज पाल, भाई सरोज क्या हो रहा है, मतलब काफी लेट लेट आ रहे हैं यार तुम लोग, सब लेट ही आते हो लग रहा है मेरे को तो। कब तक होगी यार, कोई ऐसा कोई कंफर्म मैं नहीं बता रहा हूँ आपको, मैं यही कह रहा हूँ कि कभी ऐसा होता है कि मैं थ्योरी MCQ दोनों लेकर के आता हूँ, कभी MCQ ही चलते हैं। तो आप अगर पढ़ रहे हो और अगर आपको यहाँ पर मुझसे पढ़ना कंफर्टेबल लग रहा है, फ्रिक्वेंसी मैच करिए, समझ में आ रहा है, तो फिर आप कंटिन्यू करिए। आपको थ्योरी क्लास भी मैं करवाता हूँ, प्लेलिस्ट पर जाकर के देखिए, मेरी काफ़ी सारी क्लासेस थ्योरी क्लास करवाई गई हैं। ओजोन क्षेत्र की खोज कब की गई थी? 1984 में। कैसे याद रखोगे भैया, दुनिया ओजोन खोज रहा था और हम यहाँ पर घोल कर रहे थे, सिख दंगे हो गए थे। ठीक है, 1984 में क्या हो गया था? सिख दंगे हो गए थे। वैष्णवी ने बता दिया 84, लेकिन क्या तुक्का था या आता था? निशा रॉय 84। चलो, तो ये यहाँ पर हमें मिल जाता है। Ozone hole was discovered in 1984 by Jonathan Franklin, Joseph Freeman and Brian Gardiner. ठीक, इन तीन लोगों ने, फ्रैंकलिन, फार्म, फारमैन और गार्डिनर, फ्रैंकलिन, फारमैन, गार्डिनर, इन तीन लोगों ने 1984 में ओजोन परत की खोज की गई थी। और ओजोन क्षेत्र की खोज कहाँ पर की गई? तो ध्यान रख लेना, इसकी खोज की गई थी अंटार्कटिका व्रत में। कब की गई थी इसकी खोज? अंटार्कटिका व्रत में की गई थी। ठीक है, बहुत बढ़िया अमरजीत भाई, आता है भाई, क्या बात है, ये कल ही देखा था ये क्वेश्चन, क्या बात भाई, बहुत बढ़िया। अगला पॉइंट, ओजोन क्षेत्र की खोज वर्ष उन्नीस सौ चौरासी में जोनाथन फ्रैंकलिन, जोसेफ फार्मन और बायर्ड गार्डिनर ने की थी। क्या बात है। Next point, the ozone hole is phenomena that has occurred in, अब बताओ ओजोन क्षेत्र की एक घटना किससे जुड़ी हुई है? Southern temperate region, Arctic region, north temperate region या नॉन ऑफ मेंशन। दिया नहीं गया है, उल्लेखित नहीं है। क्या होगा इसका सही जवाब, क्या होगा इसका आंसर, क्या बता पाएंगे आप मुझे? बताइए भाई, क्या होगा सही जवाब?
ग्यारह का बी बता रहे हैं, बी बता रहे हैं, तो चलो देख लेते हैं वो क्या मिलता है हमें, सदर्न टेम्परेट रीजन। ठीक है, मैंने अंटार्कटिका लिखा था भाई, यहाँ पर अंटार्कटिका सर्कल लिखा था। ठीक, तो क्या है वो? सदर्न टेम्परेट रीजन, दक्षिणी समशीतोष्ण क्षेत्र में ओजोन छिद्र की घटना काफी सामान्य रूप से होती है। वहां पर काफी बड़े पैमाने पर ओजोन छिद्र की घटना हमें मिल रही थी। ठीक है, क्लियर यहाँ तक? वो अंटार्कटिका था, समझ लो बात को। ठीक, southern temperate region answer A है। क्लियर, आंसर क्या है? ए हमें मिल जाता है। नेक्स्ट पॉइंट देखेंगे, अगले प्रश्न की ओर देखेंगे। तो बताओ, Who does EECS stand for the context of ozone depleting com- compounds? Ozone को नष्ट करने वाले यौगिकों के संदर्भ में EECS मतलब क्या होता है? Equivalent effective stratospheric chlorine, equivalent effective stratospheric chlorofluorocarbon, equal energy efficiency stratospheric compounds, equivalent energy saving compound. क्या लगता है क्या होना चाहिए? हर क्वेश्चन को ध्यान से देखो, वो चिल्ला चिल्ला के बोलता है मेरा जवाब ये है, बस आपको उस क्वेश्चन की आवाज सुनाई देनी चाहिए। तो प्रश्न ने यहाँ पर क्या बताया, बोला कि ओजोन परत खत्म करनी है, ये प्रश्न बता रहा था। अब ओजोन परत खत्म करनी है तो क्या होने वाला है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन तो आना ही आना है, इसलिए सही जवाब क्या मिलता है हमें, बी मिल जाता है। ठीक है, आ, एक मिनट, क्लोरोफ्लोरोकार्बन इक्विवेलेंट एफिशिएंसी।
चलो तो सही जवाब तो भैया ए ही है। सही जवाब तो इक्विवेलेंट एफिशिएंसी स्ट्रेटोस्फेरिक क्लोरीन हमें मिल जाता है, ये ई ई सी एस सही जवाब ए ही है, ठीक है। हाँ, इसका मैं बिल्कुल यार थोड़ा कंफ्यूजन होता है तो उसको कंफर्म करना पड़ता है भाई। आ, हाँ अरु जी, ठीक है। एजुकेशन स्मार्ट बोले लास्ट ईयर से आपको फॉलो कर रहा हूँ, क्या बात है एजुकेशन स्मार्ट भाई, थैंक यू वेरी मच। चलो अगला पॉइंट हम देख लेते हैं, यहाँ तक क्लियर हो गया है, क्लियर हो गया यहाँ तक। एजुकेशन स्मार्ट, स्मार्टली आंसर दे दो अगले प्रश्न का। आसान क्वेश्चन है, the Montreal protocol ban the production of which of the following chemical substance. Montreal protocol कब हुआ था? मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल कब हुआ था? ठीक, और इस मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल में किस सब्सटेंस को बैन करने की बात हुई थी? इसी मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल में कौन से सब्सटेंस को बैन करने की बात हुई थी? तो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल कब हुआ था? 1987 का मिलता है ये। कब? 1987 का मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल था। ओहो जेपी राज भाई धन्यवाद, लेकिन यहाँ पर तो काफी टाइम के बाद दिखाई दिए। चलो अगला पॉइंट हम देख लेते हैं। तो आंसर मिल जाता है बी पॉइंट। क्या है ये? कार्बन टेट्राक्लोराइड हेलोन्स टेट्राक्लोरीन सीएफसी। तो ये यहाँ पर है कार्बन टेट्राक्लोराइड हेलोन टेट्राक्लोरेथीन या सीएफसी, ये हमें मिल जाता है मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल के बारे में। और ईईएससी के बारे में यहाँ पर दिया गया है भाई, वो पिछले में होना चाहिए था, यहाँ पर मिल गया। चलो आप ध्यान रख लो, ठीक है। आ, मैं आपको फिर से बता देता हूँ मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल। अरे पेन गायब हो गया भैया, आ गया। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल हुआ था 1987 में, और ये ईईसीएस जो थोड़ा कंफ्यूजन था ना, उसका एक्सप्लेनेशन यहाँ पर देख लो। ये क्या है? समतुल्य प्रभावी स्ट्रेटोस्फेरिक क्लोरीन का उपयोग क्लोरीन के समतुल्य को मापने के लिए किया जाता है, जो ओजोन परत को समाप्त कर सकता है। समझ में आ गया? ये यहाँ पर आप देख लेना। पूजा जी बिल्कुल खुश रहिए पूजा, बताइए।
<laughs> हाँ रचना जी बिल्कुल सही बोला आपने। चलो यहाँ तक समझ में आ गया भाई, बताओ जल्दी से। स्मार्ट एजुकेशन, जेपी, रचना, अमिता, पूजा, वैष्णवी, ठीक है, एक्सप्लेनेशन यहाँ पर दे दी गई है। और मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, क्लोरोफ्लोरोकार्बन, ठीक, सीएफसी क्लोरोफ्लोरोकार्बन और टेट्राक्लोरोएथेन, हेलोन्स और कार्बन टेट्राक्लोराइड को बैन करने की बात करता है। बात हो गई है क्लियर यहाँ तक? हाँ आ, सर आपका कल ही पेड कोर्स है क्या? अच्छा कोई पेड कोर्स है क्या? बिल्कुल स्मार्ट एजुकेशन पेड कोर्स के लिए देखो आपको बताया है, आप नीचे क्या देख रहे हैं, अनअकैडमी एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करो। अनअकैडमी लर्निंग ऐप आपको डाउनलोड करना है, अनअकैडमी लर्निंग ऐप डाउनलोड करिए, अपना वेरिफिकेशंस करिए। अगर वो कोड मांगेगा आपसे तो आपको कोड यूज करना है एम एस एम, और वहां पर आप सर्च करेंगे Mahendra Singh Mehra और मुझे फॉलो करते हुए चल सकते हो, ठीक है। और प्लस कोर्स के लिए आपको सब्सक्रिप्शन दिया जाता है, यहाँ पर आपको कोई ऐसा नहीं बोला जाता है कि CTET लो या यूपी TET लो या केवीएस लो, नहीं, यहाँ पर सिंपल है, आप छह महीने पढ़ना चाहते हो, साल भर पढ़ना चाहते हो, दो साल पढ़ना चाहते हो। आप अगर साल भर पढ़ना चाहते हो तो साल भर में जो मर्जी वो पढ़ लो, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। CTET पढ़ लो, यूपी TET पढ़ लो, केवीएस पढ़ लो या कोई भी दूसरा बैच, ठीक है। तो यहाँ पर आप टाइम पीरियड परचेज करते हैं, सब्सक्रिप्शन लेना पड़ता है यहाँ पर, ठीक है, स्मार्ट एजुकेशन। तो सबसे पहला काम तो, और अगर अनअकैडमी एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं किया है ना तो भाई डाउनलोड कर लो अनअकैडमी लर्निंग ऐप और एमएसएम कोड से फ्री करवा लो सारे मॉक टेस्ट। फिर उसके बाद फॉलो करते हुए चल लेना Mahendra Singh Mehra सर को, ठीक है। G W P depends in which of the following factor. G W P है क्या ये? जी डब्ल्यू पी क्या है ये? जी डब्ल्यू पी देख लेते हैं, चलो फिलहाल यहाँ पर आप देखेंगे। ओके रचना जी, चलो फी स्मार्ट एजुकेशन अगर आप दो साल की फीस लेते हैं तो लगभग ये आपको छह हजार के आसपास में मिलेगा, बहुत ज्यादा नहीं है। और अगर आप एक साल का सब्सक्रिप्शन लेते हो तो पांच हजार के आसपास में मिल जाएगा आपको। ये अप्रोक्सीमेट बोल रहा हूँ, कोड लगाओगे उसका डिस्काउंट मिलेगा, कॉइन्स का डिस्काउंट भी मिलेगा। तो मैंने अप्रोक्सीमेट बोला, एक साल पांच के अंडर अंडर में आपको मिल जाएगा, दो साल जो है आपको छह हजार के आसपास में मिल जाएगा, ठीक है, स्मार्ट एजुकेशन। चलो अगला पॉइंट हम देख लेते हैं। जी डब्ल्यू पी सी ऑप्शन है, सभी इंपॉर्टेंट है, सभी मेंशन किए गए हैं, ठीक है। जी डब्ल्यू पी किस पर डिपेंड करता है? इंफ्रारेड रेडिएशन पर, एटमॉस्फेयर के लाइफ टाइम पर, और क्या रेंज वो एब्जॉर्व कर रहा है इस पर डिपेंड करता है जी डब्ल्यू पी।
क्लियर? तो ये यहाँ पर हम देख लेते हैं। ठीक, जीडब्ल्यूपी है क्या, तो ये भी तो देख लो यार। जीडब्ल्यूपी अगर ये समझ जाओ तो आसान हो जाएगा क्वेश्चन। जी मतलब global warming potential, global warming potential की ग्लोबल वार्मिंग किस पर निर्भर करती है, ग्लोबल वार्मिंग पृथ्वी के गर्म होने की क्षमता किस पर निर्भर करती है। फुल फॉर्म रचना चौधरी पता चल गया जीडब्ल्यूपी। अब तो आंसर निकाल लोगे ना, आंसर आप तो पता चल गया ना कि ये सभी ठीक होंगे। देखो आज क्वेश्चन टफ हुए तो बच्चे भाग गए, यही तो खराबी लगती है मुझे। आप में से जो पढ़ना चाहते हैं वो ठीक है, लेकिन गेहूँ के संग घुन भी पिस जाता है। टफ क्वेश्चन क्यों नहीं करना चाहते हो? एग्जाम में क्या हलवा क्वेश्चन आएँगे, जिसके दांत नहीं है वो भी खा ले, जिसके दांत है वो भी खा ले। नहीं, एग्जाम में टफ क्वेश्चन आते हैं। और अगर आप एवरेज प्रिपरेशन कर रहे हो ना तो सिलेक्शन भूल जाओ, कड़वा लगेगा लेकिन ये सच है। औसत क्षमता वाले व्यक्ति का कभी सिलेक्शन नहीं होता है। आपको औसत से एक कदम आगे बढ़ना पड़ेगा, मजबूरी है, सिलेक्शन चाहिए तो। ठीक, तो ये जीडब्ल्यूपी याद रखना, ग्लोबल वार्मिंग पोटेंशियल। ठीक है, अगला पॉइंट हम देख लेते हैं। Which of the following mentioned GHG is highest atmospheric lifetime? अब ये जीएचजी क्या है, जीएचजी क्या है ये भी तो पता होना चाहिए। तो ये है ग्रीन हाउस गैस। तो अब तक आपने दो चीजें देख ली है, जीडब्ल्यूपी पता चल गया और जीएचजी पता चल गया। ठीक है, क्या बात है भैया, स्मार्ट एजुकेशन भाई बहुत बढ़िया, आपने मेहनत करी हमारे साथ, आपको क्रेडिट सारा जाता है। अगला पॉइंट हम देखेंगे यहाँ पर। <laughs> सही कह रहे हो रचना, ऐसे तो बोलते हैं टफ लाओ टफ लाओ और लगल जहाँ टफ और थोड़ा इधर उधर मिले ना, वही है ना, हाथी के दांत दिखाने के कुछ और और खाने के कुछ और। चलो, ग्रीन हाउस इफेक्ट का जो सबसे लंबे समय तक एटमॉस्फेयर में रहता है, मतलब मान के चलो कि जैसे क्लोरोफ्लोरो कार्बन टेट्राफ्लोराइड है, ये शायद दो साल तक रहेगा, सीएफसी है एक साल तक रहेगा हमारे वायुमंडल में, तब तक रिएक्शन करता रहेगा। तो ये चीज यहाँ पर पूछी गई है। तो जो सबसे लंबे समय तक वायुमंडल में उपस्थित रहता है वो कौन सा है? वो है कार्बन टेट्राफ्लोराइड। कौन सा मिलता है वो? कार्बन टेट्राफ्लोराइड। ठीक है, क्लियर, ये पॉइंट याद रख लेना।
<laughs> चलो क्लियर है। अगला पॉइंट देखेंगे, नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलेंगे हम। कौन सी गैस विकिरण क्षमता सबसे अधिक है? Which of the following gas has highest radiative efficiency? विकिरण की क्षमता सबसे ज्यादा है। सल्फर हेक्साफ्लोराइड, कार्बन टेट्राक्लोराइड या सीएफसी या पीएफटीबीए। बताइए क्या होगा आंसर। दीक्षा जी कह रहे हैं गलत हो गया। दीक्षा कोई बात नहीं है, गलत हो गया तो यार ये बहुत अच्छी बात है, हमें नया क्वेश्चन याद रहेगा, नई चीजें सीखेंगे हम। वैष्णवी जी चलो भाई बहुत बढ़िया। किट्टू, हेलो किट्टू कैसे हो? आंसर ए बता रहे हो इसका, बाकी लोगों को भी देख लेते हैं क्या बताएंगे। शिम्पी जी ठीक है, रेनू ने बी बताया, चलो देख लेते हैं। आंसर है बी कार्बन टेट्राक्लोराइड। आंसर क्या है? कार्बन टेट्राक्लोराइड। और ये देख लो कुछ बगल में लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है? हीटर ट्रांसफर और इलेक्ट्रिक इंडस्ट्री में इस्तेमाल किए जाने वाले पेरफ्लूरो पेलफ्लुओरोटेंजामाइन में सबसे ज्यादा रेडिएशन क्षमता होती है, यानी यह ग्रीन हाउस गैसों की तुलना में लंबी तरंगदैर्ध्य के प्रभाव को फंसा सकता है। ठीक है, अच्छा यहाँ पर आंसर बी नहीं है, सॉरी सॉरी सॉरी, आंसर क्या है यहाँ पर? आंसर यहाँ पर डी मिल रहा है हमें। एक मिनट देखता हूं मैं, आ, चलो देखेंगे आंसर क्या होगा इसका। इसका आंसर मिलता है, मैं वही कह रहा था ना, आंसर डी है, एक्सप्लेनेशन से मैच ही नहीं कर रहा था आंसर, वही गड़बड़ लग रही थी। चलो ये इसका सही जवाब मिल जाता है। ठीक है, डी पी एफ टी बी, ये क्या है? ये P F T B A, ठीक है, पर फ्लोरो पलफ्लोरो ट्राइब्यूट ट्राइब्यूट एमीन, पल फ्लोरो ट्राइब्यूट एमाइन, ठीक है, ये आंसर हमें मिल जाता है, ठीक है। फुल फॉर्म पता चल गई है वैष्णवी? हाँ डी होगा, बिल्कुल ठीक है, हाँ ठीक। तो ये यहाँ पर हम यहाँ पर देख लेते हैं, ये यहाँ पर देख लेते हैं, विकिरण क्षमता सबसे ज्यादा हमें मिल जाती है ग्रीन हाउस गैसों की तुलना में। लंबी तरंग दैर्ध्य को ये लंबे समय तक रोक सकता है। अगला पॉइंट देखेंगे, अगले प्रश्न की ओर देखेंगे। Which of the following compounds have the highest GWP? GWP global warming potential किसमें सबसे ज्यादा होती है? ग्लोबल वार्मिंग पोटेंशियल किसमें सबसे ज्यादा होती है? चलो स्मार्ट एजुकेशन सही समय पर आए, इसका मतलब आज कुछ नया नाम तो सुना हमने। आज का सेशन ओजोन को डेडिकेटेड है भैया, ओजोन को डेडिकेटेड है। चलो बताएंगे आंसर क्या होगा। किस यौगिक, यौगिक में जीडब्ल्यूपी सबसे अधिक होता है? नाइट्रस ऑक्साइड, सीएफसी, जलवाष्प, सल्फर हेक्साक्लोराइड। क्या होगा सही जवाब? वाटर वेपर्स बोल रहे हैं, सीएफसी भी बोल रहे हैं। देखो भाई सेशन पसंद आया तो लाइक वाइक कर दो, बाकी तो मुझे पता है टफ क्वेश्चन में कोई आने वाने वाला तो है नहीं, खाली बोलने बोलने का काम करते हैं, हैं? चलो तो अगला प्रश्न, अगला पॉइंट हम देखेंगे। सबसे अधिक यौगिक क्षमता हो जाती है वो है डी पॉइंट। क्या मिलता है वो? डी ऑप्शन, ठीक है, सल्फर हेक्साफ्लोराइड। सल्फर हेक्साफ्लोराइड, कहाँ गया पेन? हाँ दिखाई दे गया, ठीक। ये देख लो कुछ एक्सप्लेनेशन हमें मिल जाती है। सल्फर हेक्साफ्लोराइड में कार्बन डाइऑक्साइड के ग्रह को क्या बोला गया है यहाँ पर? Sulphur hexafluoride has the potential of warming the planet is 16,000 time greater than carbon dioxide. ओ भाई इसने तो मार ही डाला, ठीक है। अब सोचो अगर हम कार्बन डाइऑक्साइड के पीछे पड़े हुए हैं हाथ धो करके, अब पता चला एक तो उसका बिग बॉस है आरडीएक्स बैठा हुआ है, ये अभी हम जिंदा हैं, ठीक। तो सल्फर हेक्साफ्लोराइड अगर चुपचाप चुपचाप बढ़ती रही तो जहां कार्बन डाइऑक्साइड से एक डिग्री बढ़ेगा, इससे उसका सोलह गुना, सोलह हजार गुना, भाई साहब ये तो कमाल हो गया। हाँ बिल्कुल। <laughs> बी जी व्हाट क्या बोल रहे हैं ये? ठीक है, यूनिक लैंप भाई बड़ी देर के बाद आई संध्या, इतने अच्छे क्वेश्चन चल रहे थे। ठीक, काफी देर बाद आए हैं, टफ क्वेश्चन लाया था मैं, इस क्वेश्चन का आंसर मुझे पता, संध्या को पता होगा। चलो अगले प्रश्न की ओर देखते हैं। समझ में आ गया, कार्बन डाइऑक्साइड का सो, सोलह हजार गुना ज्यादा गर्म कर सकता है सल्फर हेक्सा फ्लोराइड। अगला प्रश्न देखेंगे, What is the reason of extreme difference in temperature at day and night desert? बताइए क्या इसका आंसर होगा, पढ़िए जरा। चलो जी, आंसर सब लोग फिर से सरकारी ऑप्शन की ओर चलें, देखते हैं क्या सरकारी ऑप्शन सही है, क्या सरकारी ऑप्शन सही है यहाँ पर देख लेते हैं एक बार। दिन और रात के तापमान में अत्यधिक अंतर का कारण क्या है? रेगिस्तानी क्षेत्र में कार्बन डाइऑक्साइड सांद्रण कम है, इसलिए गर्मी आसानी से बच जाती है। नमी की कमी से गर्मी से निजात से, lack of moisture leads the escape of heat, sand has high heat conduction property या ऑल ऑफ द अबव। तो देखते हैं क्या होगा इसका सही जवाब। ठीक, तो क्या क्वेश्चन मिल रहा है हमें? ओके चलो ठीक, तो सही जवाब क्या मिल जाता है यहाँ पर? दिन और रात के तापमान में अत्यधिक अंतर का कारण डिफरेंस बहुत ज्यादा क्यों है? रेगिस्तानी क्षेत्र में कार्बन डाइऑक्साइड का सांद्रण कम है, इसलिए आसानी से बच जाती है। तो ये तो गलत हो गया ना यार, पहला सिंपल देखो, रेगिस्तानी क्षेत्र में कार्बन डाइऑक्साइड कम थोड़ी मिलती है, क्योंकि हवा या वहाँ पर सब जगह पर कार्बन डाइऑक्साइड सेम समान तरीके से हमें मिल जाती है। ठीक है, नमी की कमी से आ, यहाँ पर lack of moisture lead escape of heat, नमी कम होती है इसलिए वहाँ पर क्या होती है, हीट बहुत जल्दी रिलीज हो जाती है। तो ये सही जवाब हमें मिल जाता है। ठीक है, क्लियर यहाँ तक का पॉइंट? तो इसलिए आंसर जो मिलेगा वो क्या मिल रहा है आपको, बी ऑप्शन मिल रहा है। ठीक, नेक्स्ट पॉइंट हम देख लेते हैं इसके बाद। हाँ डी होना चाहिए, लेकिन आप पहला प्रश्न को अगर देखते हो यहाँ पर संध्या, तो पहला प्रश्न अपने आप में खुद गलत बोल रहा है कि रेगिस्तान में कार्बन डाइऑक्साइड कम होती है, ऑक्सीजन ज्यादा होती है। इसका मतलब ऐसा तो नहीं होता, वायुमंडल में सब जगह यहाँ पर मिलेगा। नमी की कमी यानी जलवाष्प सतह से इंफ्रारेड रेडिएशन को पुनः विकिरण को रोकता है, जिससे गर्मी का जाल नहीं बन पाता। इसलिए रेगिस्तान में दिन के दौरान उच्च तापमान और रात को कम तापमान होता है। मैं जरा सा हट जाता हूँ एक्सप्लेनेशन से हिंदी वालों के लिए, ठीक है। तो हिंदी वालों एक बार एक्सप्लेनेशन आप पढ़ लो। Lack of moisture such as such as water vapours present re-radiation of infra ray infrared rays from the surface, thereby not trapped heat. Hence desert has high temperature during the day and extremely low temperature in the night. बात समझ में आ गई? देखो मैंने कहा था ना इंग्लिश पर ध्यान दे देना थोड़ा सा। हाँ स्क्रीनशॉट बिल्कुल ले लीजिए, इसलिए मैं एक्सप्लेनेशन से हट ही गया था। तो इसका मतलब है ना नमी कम है तो अक्सर नमी क्या होती है, इंफ्रारेड रेडिएशन को अपने आप में ट्रैप कर देती है। तो नमी कम होने की वजह से इंफ्रारेड रेडिएशन ट्रैप नहीं होता और वो अंतरिक्ष में वापस चला जाता है। तो जो हमारा रेगिस्तान है वो ठंडा जल्दी हो जाता है। क्लियर हो गया यहाँ तक? क्लियर हो चुका है संध्या, बात समझ में आ चुकी है। स्मार्ट एजुकेशन, एजुकेशन स्मार्ट, बात क्लियर है। एक बार सब लोग बता दो यस सर यस सर, बात क्लियर है, तब हम आगे चलते हैं, वरना तो क्वेश्चनों में उलझ कर रह जाते हैं। बताओ भाई जल्दी से बताइए। चलो जी, वाटर वेपर्स क्लियर हो चुका है, बहुत बढ़िया। अगला प्रश्न है, एक मिनट, ओहो ये तो गड़बड़ हो गई, हटाना भूल गया भैया, कर लो चीटिंग कर सकते हो तो इंग्लिश में पढ़ लेना। What does the method of enhancing weathering, enhancing weathering, weathering का मतलब होता है मिट्टी का अपक्षय, ठीक है, किसी भी चीज का नष्ट होना, ठीक। तो वेदरिंग को, अपक्षय को बढ़ाने का क्या तरीका होता है, अपक्षय को अगर बढ़ाना है तो क्या तरीका होना चाहिए, आंसर बता दो भाई, आप तो बता दो, चीटिंग कर सको तो बता दो। 19 का।
चीटिंग कैसे करें? चलो आंसर है बी पॉइंट। यह क्लाउड सीडिंग की एक विधि है जो ग्रीन हाउस प्रभाव के बादलों आ, बादलों के योगदान को कम करने के लिए की जाती है। ठीक है, क्या बोला है? एनहांस वेदरिंग। ठीक, एनहांस वेदरिंग, सॉरी वेदरिंग मतलब यहाँ तो वेदर से है। ठीक है, एनहांस वेदरिंग वेदर से है। मैंने कहा ना चालू हिंदी निकाल दी है इसने, चालू हिंदी बना दिया है। मतलब मौसमी प्रभाव को बढ़ाने के लिए क्या तरीका यूज किया जाता है? तो मौसमी प्रभाव को बढ़ाने के लिए क्लाउड सीडिंग का तरीका यूज करते हैं मौसम का प्रभाव बढ़ाने के लिए। ये एक ऐसा तरीका होता है ग्रीन हाउस प्रभाव बादलों को योगदान को कम करने के लिए किया जाता है। ठीक है, बात समझ में आ गई। 19 का ऑप्शन बी आपको मिल जाएगा, 19 का बी ऑप्शन मिल जाएगा। अगला पॉइंट अगले प्रश्न की ओर देखेंगे। What does the process of carbon sequestration means? Carbon sequestration means क्या होता है? Removal of carbon from the atmosphere, अपने एटमॉस्फेयर से कार्बन को निकाल देना। Removal of carbon dioxide from the atmosphere and stored of carbon dioxide by the deposition in reserve, निकालना और उसका भंडारण कर देना। Store CO2 by depositing the reservoir, reservoir में जमा करना, यह सब ऐसी फालतू फालतू लिख रखा है। आज के क्वेश्चन मैं मूड ही इस, इसी मूड से बनाया था। जब मैंने क्वेश्चन सर्च करने लगा, ढूँढने लगा, तो मुझे लगा यार क्वेश्चन बहुत टफ है। फिर मुझे ध्यान आया उन हमारे बहुत ही मासूम और प्यारे बच्चों का जो कहते हैं कि सर बहुत आसान क्वेश्चन आप लाते हो, हम टफ करना चाहते हैं। तो मैंने सोचा क्यों ना आज थोड़ा टफ लेकर के जाया जाए। अब पता चले कि 27 और 30 से आगे नहीं बढ़ रहे हैं, कहाँ तो 90 तक हो गए थे। सब भगौड़े हैं, सब भगौड़े हो गए भाई। बहुत गलत बात है ये। टफ क्वेश्चन को मत करो, आसान क्वेश्चन को बोलो आसान है, मतलब करना क्या चाहते हो तुम। <laughs> ऐसे ही क्वेश्चन लाएँगे तो दो दिन में बचे कुछ और भाग जाएँगे। ठीक है, चलो नाम ही ऐसे हो रहे हैं। कार्बन सबसिक्वेंस्टेशन क्या होता है? कार्बन सबसिक्वेंस्टेशन मतलब होता है storage of carbon by depositing in reservoir. जलाशयों में, जलाशय मतलब भंडारों में, भंडार गृहों में, जलाशय मत करना इसको, भंडार गृह कर लेना। भंडार गृह में कार्बन डाइऑक्साइड का भंडारण, मतलब कार्बन डाइऑक्साइड को इकट्ठा करेंगे जब, तो सब सिक्वेस्ट्रेशन कहा जाएगा, कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन कहा जाता है। ठीक है।
हाँ ठीक है अनुराग, ओके। चलो अगला पॉइंट। <laughs> बोलने वाले भाग्य देविका जी, कोई बात नहीं है, आप तो हो, आपने तो नया कुछ सीखा, एक नया टर्म निकल के आया ना, सबसिक्वेस्ट्रेशन मतलब क्या होता है, कार्बन को इकट्ठा करके रखना, ये सबसिक्वेस्ट्रेशन हो जाता है। अगला पॉइंट है, अरे यार यहाँ पर भी चलो, which of the following is a sink of carbon, which of the following is the exam is a sink of carbon, wetland, old oil field, saline water body, all of mentioned. चलो सिंक मतलब सोख लेता है उसे वो, ठीक है, कार्बन को सोख लेता है। क्या सोख लेता है कार्बन को? वेटलैंड मतलब दलदल है, पुराने ऑयल फील्ड मतलब जो, अ, तेल के मैदान है या कुएँ हैं वो है, खारा पानी है, क्या है यहाँ पर? आंसर फिर से सरकारी ऑप्शन डी रहेगा। अ, आशा जी यार नहीं, आपका क्वेश्चन नहीं देखा आशा, एक मिनट आशा, आपका क्वेश्चन तो ऊपर काफी निकल चुका है मुझे लग रहा है। हाँ एक बार और, अ, भेज दीजिए। आंसर है बी पॉइंट, ठीक है, ऑयल फील्ड, ठीक है, ओल्ड ऑयल फील्ड, वेटलैंड पुराने तेल क्षेत्र, खारे जल के निकाय आदि महत्वपूर्ण कार्बन भंडारण है। अच्छा नहीं, और कार्बन को हटाने में मदद करता है। आंसर इसका डी मिलेगा भैया, गड़बड़ हो गया है, आंसर देख लेना, इसका डी पॉइंट मिलेगा, ठीक, पुराने तेल के खेत नहीं है, आंसर डी मिलता है यहाँ पर, ठीक है। मैं करेक्शन कर लेता हूँ ताकि आपको पीडीएफ, पीडीएफ डाउनलोड करते हो नहीं करते हो, कर लिया करो पीडीएफ डाउनलोड यार, इतनी मेहनत करके मैं आपको पीडीएफ भी सेंड करने की कोशिश करता हूँ टेलीग्राम चैनल पर, करते हो नहीं। अगला पॉइंट, निम्नलिखित निलंबित कणिकीय पदार्थ के आकार सीमा की क्या बोला है, what is the size range of respirable suspended particular matter, जो आप लिखते हो ना पीएम, जैसे जब ये कोरोना वायरस का समय में मास्क लेने का पात आया था ना, तो क्या बोला था पीएम 95, 95 पीएम, इस तरीके से चीजें चल रही थी। तो ये सस्पेंडेड पर्टिकुलर मैटर होता है पीएम। मैटर क्या होता है, पर्टिकुलर मैटर कहा जाता है इसको, कणिकीय पदार्थ कहा जाता है। हवा में तैरने वाले कणिकीय पदार्थ जो रेस, रेस्पिरेबल सस्पेंडेड पर्टिकुलर मैटर, उनका आकार कितना होता है? हाँ, उनका आकार कितना होता है? बस राठौर जी माधवी मैम की क्लास इंट्रो दे रही होंगी, हमारे बस एक दो क्वेश्चन रह गए हैं, खत्म करते हैं, रुक जाओ जरा। चलो तो आंसर है 10 माइक्रोमीटर। नेक्स्ट पॉइंट, निम्नलिखित में से क्या एक व्यवहार्य कण है? Which of the following is a वायेबल पार्टिकुलर। ठीक, आंसर देख लेते हैं। मैंने कहा ना इसको इंग्लिश में ही देखना तो समझ में कुछ आ जाएगा। आंसर देख लेते हैं, वो है सी मॉड्यूल्स। ये क्या मिलता है, एक वायरेबल पार्टिकुलर्स मिल जाता है। Next, which type of the particular is considered from vapours. जलवाष्प का संघनित रूप क्या है? मिस्ट है, डस्ट है, स्मोक है या फिर फ्यूम है? बताओ क्या होगा इसका, बताइए भाई जल्दी से। तो आंसर क्या मिलता है हमें, आंसर देख लेते हैं। किस प्रकार का कण वाष्प का संघनित रूप है? तो सही जवाब है D point fumes. D point क्या है, फ्यूम्स हमें मिल जाता है। ठीक, अगले प्रश्न, अगले पॉइंट की ओर चलेंगे। देखो फ्यूम्स क्या होता है, तो ये देख लो, fumes are considered vapours, specially metallic vapours and it regenerate, uh, it regarded as the type of particular matter. ये एक पर्टिकुलर मैटर के टाइप के तौर पर होती है। ठीक है, अगला point, which of the composition of photochemical smoke. Photochemical smoke किससे बनता है, आंसर बताओ। हाँ, एजुकेशन स्मार्ट इसलिए मैं बार-बार बोल रहा हूँ कि आप इंग्लिश पर ध्यान देना, कि चालू हिंदी करी या गूगल से बोला मैंने आज हिंदी कर, तो उसने कोई अच्छी हिंदी नहीं करी है, चालू हिंदी में ये कर दिया है। ठीक है, हाँ, जूनियर की प्रिपरेशन रात को आठ बजे होगी। राठौर विशाल सिंह, रात को आठ बजे मैं history और ज्योग्राफी करवा रहा हूँ फिलहाल, जल्द ही पॉलिटी भी स्टार्ट कर दूंगा। तो डेली फिलहाल कुछ दिन तक आप रात को एट पी एम पर मिलना। अभी plus class junior super TET का हमारा शुरू होने वाला है, जूनियर सुपर TET के लिए प्लस कोर्स आने वाला है, तब आपको जो क्लासेस मेरी यूट्यूब पर मिलेंगी तो शाम को प्लस में जा रही है टाइमिंग, तो यूट्यूब पर जो मेरी क्लास मिलेगी वो कब मिलेगी आपको, वो मॉर्निंग में देखते हैं नाइन ए एम पर करेंगे या फिर मॉर्निंग में टेन ए एम पर करेंगे। मोस्ट प्रोबेबली दस बजे ये क्लास मैं यूट्यूब पर रखूंगा अपनी। ठीक है, अगला पॉइंट देखें, आगे कंटिन्यू करें। आंसर डी है all of the mentioned, answer D है ऑल ऑफ द मेंशन्ड। ठीक, हाँ, reet के लिए sst भी वहीं पर ही शाम को आठ बजे मिल जाएगी, जो शिफ्ट मॉर्निंग में हो जाएगी। अगला पॉइंट, स्मोक के पीले रंग का कारण क्या है? स्मोक क्या होता है, हल्का हल्का पीला सा दिखाई देता है, क्या रीजन है उसके पीले होने का, क्या रीजन है इसके पीले होने का, बताइए। Sulphate ion, nitrogen oxide, sulphur dioxide, nitrate ion, क्या मिलेगा आंसर?
चलो, स्मॉग के पीले रंग का कारण हमें क्या मिल जाता है, तो आंसर है ए, सल्फेट आयन। ठीक है, सल्फर डाइऑक्साइड की वजह से क्या होता है, स्मॉग पीले रंग का होता है। सल्फर डाइऑक्साइड की वजह से ताजमहल पीला हो रहा है। बात समझ में आ गई है सब लोगों को यहाँ तक? ठीक है, समझ में आ गई तो सेशन को लाइक वाइक कर दो। और स्मार्ट एजुकेशन मैं आपको फिर से बता देता हूँ, ठीक है, स्मार्ट एजुकेशन बता देता हूँ मैं आपको। कोड भाई अनअकैडमी का एप्लीकेशन डाउनलोड करो, अनअकैडमी लर्निंग ऐप की बात चल रही है, उसको डाउनलोड करो। ठीक है, अनअकैडमी ऐप डाउनलोड करोगे, उसमें रजिस्टर्ड कर लेना अपने मोबाइल नंबर से, अपनी ईमेल आईडी से, और फिर आपसे एक कोड पूछेगा कि कोड क्या है, तो ये कोड आप दे सकते हो एमएसएम, तो सारे टेस्ट फ्री हो जाएंगे। उसके बाद क्या होने वाला है, उसके बाद अगर आप प्लस सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो प्लस पर क्लिक करिए, अपने अकॉर्डिंग एक साल या दो साल का सब्सक्रिप्शन ले सकते हो। कोड से आपको पाँच परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा, कॉइन का आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। इस तरीके से एक साल और दो साल का पैक आपको मिल जाएगा, दोनों में नो कॉस्ट ईएमआई भी यूज कर सकते हो। ठीक, चलो बाकी तो सेशन कैसा लगा जरूर बताइएगा, और सेशन पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिए। बाकी अपने दोस्तों के साथ जरूर से एक बार प्रैक्टिस करो, सेशन को देखो। Hello Teachers का बिल्कुल कॉर्नर में दिया गया ऑफिशियल चैनल आप ज्वाइन कर सकते हो। तब तक यही कहूंगा कि शाम को आठ बजे मिलेंगे। Thank you very much, have a nice day, take care and bye bye.